हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel online study point पर। आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग RRB NTPC CBT 2 का जो एग्जाम हुए हैं, जो 17 जून को हुए हैं, जो आज ही हुए हैं दोस्तों, वो फर्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस करने वाले हैं। तो आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel online study point पर। दोस्तों, जो कहा जाता है छात्रों के द्वारा, जो मैथ और रीजनिंग के जो सवाल आए हैं वो करने लायक सवाल थे, बट दोस्तों जो जीके और जीएस के सवाल आ रहे हैं वो कैसे आए थे दोस्तों, वो कंफ्यूजन वाला सवाल आए थे। तो आइए देख लेते हैं कौन कौन से सवाल आए हैं RRB NTPC के जो 17 जून के फर्स्ट शिफ्ट जो हुए हैं दोस्तों, आज ही हुए हैं, उसको एनालिसिस करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों, जो जितने सवाल आए जो छात्रों के द्वारा भेजे गए वही सारे सवाल को हमने लिया है। जो डार्ट मिशन क्षुद्रग्रह को डाइवर्ट करने के लिए किसने लॉन्च किया था? जो डार्ट मिशन लॉन्च किया था दोस्तों, क्षुद्र ग्रह जो गिरने वाले थे उसको डाइवर्ट करने के लिए नासा ने लॉन्च किया था डार्ट मिशन। नेक्स्ट जो सवाल आए हैं दोस्तों, इंडिया, चाइना, कनाडा, यूएसए, इनमें से कौन सा जो है गेहूं उत्पादन में टॉप फोर पे नहीं आता? तो गेहूं उत्पादन में टॉप फोर पे कनाडा नहीं आता दोस्तों। ये भी सवाल आया गया था जो एनटीपीसी के एग्जाम में। जो जयंतिया जनजाति कहाँ निवास करती है? जो जयंतिया जनजाति जो है दोस्तों मेघालय में निवास करती है। अपराध के लिए दोषी में जो संरक्षण किस अनुच्छेद में मिलता है दोस्तों? तो आर्टिकल 20 में जो है अपराध के लिए दोषी में संरक्षण जो है मिलता है। नेक्स्ट जो हमारा सवाल आया दोस्तों वो है महाभारत के भीष्म के पाठ का अध्याय को क्या कहते हैं? जो महाभारत के जो भीष्म के पाठ का अध्याय को कहते हैं विराट पर्व। ये भी सवाल आया था दोस्तों। किस बैंक द्वारा सारे बैंक को वित्तीय सहायता दी जाती है? आरबीआई। ये भी सवाल आया था। 2021 में भारत से जो है सबसे ज्यादा निर्यात किस देश के साथ रहा है? तो अमेरिका के और जो है भारत से सबसे ज्यादा निर्यात रहा है दोस्तों। ये भी क्वेश्चन जो है आया था। नेक्स्ट जो सवाल है उसको आपको जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। रक्षा और स्टार्टअप के लिए बजट में कितना प्रतिशत खर्च किया है? तो 10% होगा, 15%, 20% या फिर 25%। इसका सही जवाब क्या होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर देना है फ्रेंड्स। जो है ऐहोल अभिलेख जो हुआ था, जो पुलकेशिन और किसके बीच युद्ध का जो है उल्लेख मिलता है? जो ऐहोल अभिलेख में दोस्तों हर्षवर्धन और पुलकेशिन के जो है युद्ध के बीच जो है युद्ध हुआ था ये दोनों के बीच, उसी का जो है साक्ष्य मिलता है ऐहोल अभिलेख में। तो ये भी जो सवाल पूछा गया था दोस्तों, कितना डीपली से हिस्ट्री पूछा जा रहा है। अगर आपका एग्जाम नहीं हुआ है एनटीपीसी का तो आप देख सकते हैं किस तरह से पूछा जा रहा है दोस्तों। तो आप सभी को टेंशन नहीं लेना है। मैथ और रीजनिंग जो है कंप्लीट बनाना है दोस्तों, अगर आप लोगों को सिलेक्शन चाहिए। मैथ रीजनिंग जो है झोंक दो अपने आप को मैथ और रीजनिंग में। जो जीके जीएस दोस्तों किसी का बस का बात नहीं है दोस्तों, सारे सवाल अटेम्प्ट कर। लेकिन अगर आप मैथ और रीजनिंग में जो हंड्रेड परसेंट अगर देते हो तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हो। तो देख लेते हैं कौन सा सवाल नेक्स्ट जो आया था वो बायोलॉजी के आया था दोस्तों। वो मानव शरीर के अलैंगिक गुणसूत्र कितने होते हैं? तो 22 पेयर जो है मानव शरीर के अलैंगिक गुणसूत्र होते हैं।
जो गुरु शिखर किसकी सबसे चोटी जो है सबसे ऊंची चोटी है दोस्तों? अरावली की जो सबसे ऊंची चोटी का नाम है गुरु शिखर। दोस्तों ये सवाल आप लोगों को देखो, मैंने पढ़ाया था जो भारत के मंदिर वाला टॉपिक, आप लोग देख सकते हैं वहां जाके, भारत के जो मंदिर वाला टॉपिक पढ़ाया था दोस्तों, वहां मैंने बताया था गुरु शिखर जो है दोस्तों अरावली की सबसे ऊंची चोटी है, ये मैंने बताया था। नेक्स्ट जो सवाल आया दोस्तों, इसका भी आप सभी को आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को कौन सा आयोग घोषित कर सकता है? तो ऑप्शन ए है लोकसभा, प्रेसिडेंट, इलेक्शन कमीशन। इसका सही जवाब क्या होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में बता देना है। नेक्स्ट जो सवाल आया था दोस्तों वो है जो है चांग जनजाति, जो चांग ट्राइब्स हैं किस स्टेट से हैं दोस्तों? नागालैंड में जो है चांग जनजाति रहते हैं। नेक्स्ट जो सवाल आया दोस्तों, वन का कितना प्रतिशत जो है केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ज़्यादा है? जो वन जो है दोस्तों केंद्र शासित प्रदेश में कहाँ पर सबसे ज़्यादा है? लक्षद्वीप में। तो ये सवाल आया था एनटीपीसी का एग्जाम में। अगर आप लोग एनटीपीसी का एग्जाम दिए होंगे तो ये सवाल आप लोगों को डेफिनेटली मिले होंगे। दोस्तों नेक्स्ट जो सवाल आया है वो ऐसा क्या होता है जिसमें ओपनिंग इंडिपेंडेंट इकोनॉमिक्स ग्रोथ होता है? तो जब ग्लोबलाइजेशन होता है दोस्तों तो वहाँ पर तब होता है ये ओपनिंग जो इंडिपेंडेंट इकोनॉमिक्स ग्रोथ तब होता है। नेक्स्ट जो सवाल हमारा आया है दोस्तों, विधानसभा में सबसे ज़्यादा और सबसे कम मेंबर कितना हो सकते हैं? जो दोस्तों विधानसभा में सबसे ज़्यादा और सबसे कम मेंबर, सबसे ज़्यादा की अगर बात करूं दोस्तों 500 और सबसे कम 60 हो सकते हैं। तो ये भी सवाल आया था दोस्तों। नेक्स्ट जो हमारा सवाल आया है वो है 2002 में जो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था किसे जो है मौलिक कर्तव्य में जोड़ा गया था? शिक्षा का अधिकार जो है जोड़ा गया था दोस्तों, जो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था। जो पानीपत की दूसरी लड़ाई जो हुआ था दोस्तों उनमें कौन जो है पराजय हो गया था? तो हेमू पराजय हो गया था। नेक्स्ट जो सवाल आया था दोस्तों वो है एटलस साइकिल जो कि 1950 में बना था, सबसे पहले किस जगह में बनाई गई थी? तो भारत में सबसे पहले सोनीपत में बनाई गई थी दोस्तों एटलस साइकिल जो कि 1950 में। देखो कहाँ से एक सौ क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आप सभी को एकदम रहना है, एकदम जीके जीएस बहुत अच्छे से करना है दोस्तों। अगर हमारे साथ अगर आप लोग जो है स्टैटिक जीके कंप्लीट पढ़ना चाह रहे हैं कंप्लीट, तो आप सभी को कमेंट करके बताना है। अगर स्टैटिक जीके कंप्लीट एकदम और उसको एकदम डिटेल पीडीएफ ए फोर साइज में, ताकि आप लोग जो है उसका प्रिंट आउट करवा सकते हो, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना दोस्तों। हमारा अगला सवाल है फ्रेंड्स वो है दादर व नागर हवेली में प्रति एक हज़ार पुरुष पर कितनी महिलाएं जो जनगणना 2011 के तहत है दोस्तों उन्नीस सात सौ चौहत्तर, एक हज़ार पुरुष में सात सौ चौहत्तर महिलाएं हैं दोस्तों जो है जनगणना 2011 के अनुसार दादर व नागर हवेली में। तो ये भी सवाल आया था, अगर आप लोग एग्जाम दिए होंगे तो डेफिनेटली ये सवाल आपको देखने को मिला होगा।
विश्व मोहन भट्ट कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो ये भी सवाल आया था, तो ये वो मोहन वीणा बजाते हैं, ये भी सवाल आया था दोस्तों। इसका सही जवाब क्या होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। तो मैं बता दे रहा हूँ, रक्तचाप ना बढ़े इसके लिए डब्ल्यू एच ओ ने आयोडीन की खपत के बारे में जो निर्धारित किया गया है, कितना निर्धारित किया गया, यानी एक दिन में, एक वीक में, एक महीने में कितना जो है आयोडीन की खपत करे इंसान, जो है 10 ग्राम प्रति डे या फिर 5 ग्राम प्रति डे या फिर दोस्तों 5 ग्राम प्रति वीक, ये सारे आप लोगों को जो भी सही जवाब लगे इसका कमेंट बॉक्स में आप सभी को बता देना है। नेक्स्ट जो हमारा सवाल पूछा गया दोस्तों वो है बल्ब की पतली तार जो ग्लोइंग पार्ट होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसके फिलामेंट उसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जो बल्ब के अंदर ग्लोइंग पार्ट होता है उसको फिलामेंट बोलते हैं। कौन सा चीनी यात्री जो है हर्षवर्धन के काल में भारत आया था? तो हैनसांग। हैनसांग दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको याद रखना है। हैनसांग जो है हर्षवर्धन के काल में आता है, बहुत सारे एग्जाम में ये सवाल पूछा जाता है। नेक्स्ट जो सवाल है दोस्तों वो है हरिजनों के आरक्षण के लिए कौन सा समझौता हुआ था? जो हरिजन के लिए आरक्षण के लिए पूना पैक्ट हुआ था, यानी कि पूना समझौता हुआ था दोस्तों। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है और ये एनटीपीसी के एग्जाम में आया था। जो दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत किस चीज़ पर जोर दिया गया था? तो उद्योग पर, जो फैक्ट्री पर, इंडर, जो इंडस्ट्री पर ज़्यादा जोर दिया था दोस्तों। दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत जो है उद्योग पर ज़्यादा जोर दिया था। नेक्स्ट जो सवाल आया था दोस्तों, इंडिका नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो मेगास्थनीज के द्वारा। बेसिकली दोस्तों पुस्तक से दो क्वेश्चन आए थे, एक और क्वेश्चन आए थे ये नेशन इन मेकिंग बुक जो इस किसने लिखा था? सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने ये लिखा था। ये नेशन इन जो है मेकिंग बुक। जो है सूरज कुंड मेला कहाँ लगता है? तो हरियाणा में सूरज कुंड मेला लगता है दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय चावल जो अनुसंधान केंद्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो फिलीपींस में दोस्तों, ये भी सवाल आया था। नेक्स्ट जो सवाल आया था दोस्तों वो है लोकसभा में जो है एस सी एस टी के आरक्षण के बारे में किस अनुच्छेद में जो है उल्लेख है? तो आर्टिकल 330 में लोकसभा में है दोस्तों, विधानसभा में आर्टिकल 332 में। ये सवाल आया था, लोकसभा वाला आया था। अगर आप लोग जो है आपका एग्जाम नहीं हुआ है तो ये सवाल जो है आप लोग याद रखना है, ये आप लोगों को पूछा जा सकता है। विधानसभा में जो एससी और एसटी के आरक्षण के लिए जो कौन अनुच्छेद है, ये सवाल आ सकता है दोस्तों। जो है नेक्स्ट सवाल है दोस्तों वो है वर्गानी कप चेस जनवरी 2022 के जो है विनर कौन थे? जो है ललित रोहित इसका विनर थे। तो ये भी सवाल देखने को मिले हैं। डब्ल्यू जो है W W F woman player of the year दो हज़ार इक्कीस का खिताब किसने जीता? ताई जुइंग। जो ताई जुइंग ने दोस्तों women player of the year 2021 का खिताब जीता है। तो ये भी सवाल आपको देखने को मिले होंगे अगर आप एनटीपीसी के एग्जाम दिए हैं।
नेक्स्ट जो सवाल है दोस्तों वेवलेंथ, साइंस से पूछा है दोस्तों। वेवलेंथ यानी कि तरंगदैर्ध्य जिसको हिंदी में बोलते हैं, ग्रीक वर्ड से डिनोट करते हैं, लैम्डा से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट जो सवाल आया है दोस्तों वो है यूनेस्को ने हाल ही में किस फेस्टिवल को कल्चरल फेस्टिवल में शामिल किया है? तो दुर्गा पूजा को फ्रेंड्स, ये भी आपको याद रखना है। जम्मू कश्मीर ने जो सात नामक की एक पहल चलाया गया था वो किसके लिए था? तो वो महिलाओं के लिए था फ्रेंड्स। जो पाकिस्तान से जो भारत आने वाले लोगों को किस डेट तक लोगों को नागरिकता माना है? तो 19 जुलाई 1948 को इस डेट तक जो लोग पाकिस्तान से भारत आ गए थे उसको नागरिकता दे दी गई है। नेक्स्ट जो हमारा सवाल पूछा गया दोस्तों वो है एम एस वर्ड में किसी वर्ड को बीच से क्रॉस करने के लिए, बीच से जो है काट देने के लिए, जैसे यहाँ पर लिखा है, जैसे मैं लिखता हूँ डेट, अब डेट लिख के जो बीचों बीच क्रॉस हो जाता है दोस्तों वही पूछा है। एम एस वर्ड में किसी वर्ड को बीच से क्रॉस करने के लिए किस फीचर का उपयोग करते हैं? तो स्ट्राइक थ्रू बटन का उपयोग करते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और दोस्तों अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और हमारे टेलीग्राम का जो है लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप लोग वहां से जो है जा सकते हैं। और हमारा एक और यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है online study point two point उसको भी आप लोग सब्सक्राइब करते हुए चले जाओ।